नमस्कार दोस्तों, welcome you to GK Tricks. इस वीडियो में हम रीट एग्जाम्स के लिए RBSE 6 क्लास के पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर नंबर 6 से संबंधित सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हम इस वीडियो में कवर करेंगे। देखिए, मैं आपसे इस वीडियो के एंड में कुछ इंपॉर्टेंट बात करना चाहता हूं, जो भी ईमानदारी के साथ रीट एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं या कर रहे हैं उनसे। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करिएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा बाल अधिकार हनन का उदाहरण है? शिक्षा देना, बाल विवाह करना, भोजन देना या फिर सुरक्षा देना। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बाल अधिकार हनन का उदाहरण है बाल विवाह करना। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। राज्य में बाल अधिकारों के संरक्षण एवं पुनर्वास हेतु कार्यरत हैं कृषि विभाग, वन विभाग, बाल अधिकारिता विभाग, उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा राज्य में बाल अधिकारों के संरक्षण एवं पुनर्वास हेतु कार्यरत है बाल अधिकारिता विभाग। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। कन्या भ्रूण हत्या का कारण है रूढ़िवादिता, अपरिपक्व मानसिकता, पुत्र की इच्छा या फिर उपयुक्त सभी। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा कन्या भ्रूण हत्या का कारण है उपयुक्त सभी। तो ये आप ध्यान रखिएगा। बच्चों को अनुशासित करने के लिए निम्न में से कौन सा उपाय करना चाहिए? बच्चों को शारीरिक दंड देना चाहिए, बच्चों को मानसिक रूप से प्रताड़ित करना चाहिए, उन्हें समझाकर उनकी गलतियां गलतियों को बोध करवाना चाहिए या फिर उपयुक्त सभी। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बच्चों को अनुशासित करने के लिए जो उपाय अपनाना चाहिए वो है ऑप्शन नंबर थर्ड, उन्हें समझाकर उनकी गलतियों का बोध कराना चाहिए। निम्न में से जो बाल दुर्व्यवहार का परिणाम नहीं है वो आपको बताना है। अनिद्रा, नैराश्य की भावना, चिड़चिड़ापन, बड़ों का सम्मान न करना। तो देखिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा बाल दुर्व्यवहार का परिणाम नहीं है बड़ों का सम्मान न करना। आगे चलते हैं। निम्न में से जो पुरानी सामाजिक कुरीति है वो कौन सी है? कन्या भ्रूण हत्या, बाल विवाह, बाल श्रम, बाल यौन हिंसा। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा पुरानी सामाजिक कुरीति है बाल विवाह। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम कब बना? 2004 में, 2005, 2006 या फिर 2000 में। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम ये बना था 2005 में।
संयुक्त राष्ट्र संघ का बाल अधिकार अधिवेशन कब हुआ था? 20 नवंबर 1955, 20 नवंबर 1989, 20 नवंबर 2000 या फिर 20 नवंबर 2012। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा संयुक्त राष्ट्र संघ का बाल अधिकार अधिवेशन हुआ था 20 नवंबर 1989 में। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। बाल अधिकारों को भारत सरकार ने कब स्वीकृत किया? 11 दिसंबर 1990, 11 दिसंबर 1991, 11 दिसंबर 1992 या फिर 11 दिसंबर 1993। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बाल अधिकारों को भारत सरकार ने स्वीकृत किया था 11 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में। तो ये आप ध्यान रखिएगा। भारत सरकार द्वारा 18 वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों के साथ होने वाले यौन हिंसा की रोकथाम हेतु लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया? 2010 में, 2011, 2012 या फिर 2013 में। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ये लागू किया गया था 2012 में। और यहाँ पर ये जो अधिनियम दे रखा है, देखिए इसकी शॉर्ट फॉर्म है पॉक्सो एक्ट, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर निम्न में से कौन सा है? 1055, 1078, 1098, 1099। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा option number third, child helpline number है 1098। कन्या भ्रूण हत्या की रोकथाम के लिए कौन सा कानून लागू किया गया है? पीसी एंड पीएनडीटी 1990, पीसी एंड पीएनडीटी उन्नीस सौ बानवे, पीसी एंड पीएनडीटी उन्नीस सौ चौरानवे या फिर कोई नहीं। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा कन्या भ्रूण हत्या की रोकथाम के लिए जो कानून लागू किया गया है वो है पीसी एंड पीएनडीटी एक्ट उन्नीस सौ चौरानवे। अठारह वर्ष से कम उम्र के बच्चों से श्रम कराने की सूचना मिलने पर किस अधिनियम के तहत कार्रवाई की जाती है? तो यहाँ पर अधिनियम दे रखे हैं। देखिए यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर होगा, अगर 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों से किसी भी प्रकार का श्रम करवाया जाता है तो अगर इसकी सूचना गवर्नमेंट को दी जाए तो इसके विरुद्ध कार्रवाई की जा सकती है। तो ये एक्ट कौन सा है? देखिए ये एक्ट है किशोर न्याय बालकों की देखरेख एवं संरक्षण अधिनियम 2000। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा।
संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा बाल अधिकार समझौते के तहत बच्चों को कितने प्रकार के अधिकार प्रदान किए गए हैं? दो, तीन, चार या फिर पाँच। देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा बाल अधिकार समझौते के तहत बच्चों को कुल चार अधिकार प्रदान किए गए हैं। ये चार अधिकार कौन कौन से आपको ध्यान में रखना है। फर्स्ट है जीने का अधिकार, सेकंड है विकास का अधिकार, थर्ड है सुरक्षा का अधिकार और फोर्थ है सहभागिता का अधिकार। तो ये आप कंट्रेस्टली ध्यान रखिएगा। बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम कब बना? 2004 में, 2006 में, 2008 में या फिर 2010 में? देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम ये बना 2006 में। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तो इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन मैंने आपके सामने रख लिए हैं। और देखिए वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने कहा था कि आपसे वीडियो के एंड में कुछ बात करनी है। देखिए आप में से काफ़ी अधिकतर स्टूडेंट ऐसे हैं जो रीट को लेकर ढिलाई बरत चुके हैं, यानी वो सोच रहे हैं कि यार अभी तो छः महीने तक कोई भी एग्ज़ाम होने वाला नहीं है या फिर इसे अधिक ही समय लगेगा रीट के एग्ज़ाम को होने में। तो मैं आपसे बस इतना ही कहना चाहूँगा कि बिना पढ़े तो किसी का सिलेक्शन होने वाला नहीं है, लेकिन कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता वैकेंसी कब आए कब नहीं आए, वो कंटिन्यूस रूप से पढ़ रहे हैं। तो आप भी उन स्टूडेंट की कैटेगरीज में आए जो कंटिन्यू रूप से पढ़ रहे हैं। अगर आप कंटिन्यू रूप से पढ़ेंगे तभी आपका सिलेक्शन होगा, अदरवाइज़ मन से वो जो भ्रम रहता है ना कि मेरा हो जाएगा बिना पढ़े ही, तो वो भ्रम आप निकाल दीजिएगा। ऐसे किसी का भी सिलेक्शन हुआ नहीं है। और जो यहाँ तक पहुँचे हैं इस वीडियो के अंत तक, मुझे पूर्णतः विश्वास है कि आप पढ़ने वाले ही हैं, क्योंकि जो पढ़ने वाले नहीं होते दो चार क्वेश्चन देख के छोड़ के चले जाते हैं और कंटिन्यू रूप से वो वीडियोस वैसे भी देखते नहीं हैं। तो आप उन स्टूडेंट की कैटेगरीज में ना आए जो अपनी स्टडी को लेकर एक्सक्यूजेस बनाते हैं, बहाने बनाते हैं। देखिए समय के साथ अगर आप सफलता प्राप्त कर लेते हैं तो काफ़ी अधिक अच्छा है, अदरवाइज़ अगर आपका इस बार सिलेक्शन नहीं हुआ रीट एग्जाम में तो आगे आपको काफ़ी अधिक डिफिकल्टी आएगी। अदरवाइज़ आपकी पढ़ाई भी छूट सकती है, क्योंकि माँ बाप भी इतना एफर्ट कर नहीं सकते, लेकिन जो जितना भी करते हैं हमको उनका महत्व समझना चाहिए और उनको ध्यान में रखकर, खुद को ध्यान में रखकर, अपनी स्थिति को ध्यान में रखकर पढ़ाई करना चाहिए। अगर हम पढ़ाई करेंगे तो हमारा सिलेक्शन जरूर होगा। तो मैं यही चीज़ कहना चाहता था। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही है। इस जो लास्ट चैप्टर का क्वेश्चन है इसका आंसर आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में देना है। सरकार का चुनाव कितने वर्ष की आयु पूरी कर चुके वयस्क नागरिक करते हैं? 18 वर्ष, 21 वर्ष, 25 वर्ष या फिर 30 वर्ष। अगर आपको इसका आंसर आता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही है। टेलीग्राम से आप ज्वाइन हो सकते हैं। सिंपली आप टेलीग्राम पर जाए, वहाँ पर सर्च करें GK Tricks Education. लगभग 5000 के आसपास स्टूडेंट वहाँ पर ज्वाइन हो चुके हैं, तो आप भी ज्वाइन हो सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही है। और देखिए, चैनल को सब्सक्राइब आपको ज़रूर करना है अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो, ताकि जब भी हम नेक्स्ट चैप्टर के क्वेश्चन आपके लिए लेके आए तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो को सुनने के लिए धन्यवाद। Thank you, thank you very much for.